जये बचरंग बली की दोस्तो! दोस्तो विजे दस्मी वर्सका सर्व सिद्धी दायक दिन होता है। इस दिन सुब कावनाउं से किये गए कारे कभी विफल नहीं जाते हैं। कभी या सफल नहीं होते हैं क्योंकि इस दिन भगवान श्री राम ने रावन का वद करके लंका प बाद मा दुर्गा ने दश्मी के दिन ही मैशा शुर नामक राक्षास का बद भी किया था और बुराई पर विजे पाई थी। यह दिन सरवत विजे का दिन ही होता है इस दिन कोई भी कार विफल नहीं जाता है। इस दिन कुछ विशेश उपाय करके आप अपने जीवन की सभी समस्याओं को हरा कर उन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। कहा जाता है कि इस दिन किये गए उपायों से धन संपत्ति, स्वर्ण, आदी की प्राप्ती भी की जा सकती है। इसे दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे ही खास हो पाये जैने करके आप अपने जीवन की हर समस्याओं को हरा सकते हैं और उन पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। साथी साथ अपने सभी मनों कामनाओं को भी पूरा कर सकते हैं। दोस्तो राम नौमी के दिन किसी भी पूजा की दुकान से ग्यारा काली गुंजा लेकर आए। दसेरे के दिन सुबैस नान के बाद इन्हें गंगाजल और गाय के कच्चे दूद से धोकर पूजा घर में रख दें। पूजा खतम होने के बाद इन्हें लाल कपड़े में बांध कर अपनी तिजोरी में रखें। इससे वर्स बर आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। पूरा साल आपके घर में धन आगमन के सभी राग मार्ग खोले ही रहते हैं। अगले वर्स इस परियोग को दुवारा से करें और पुरानी गुंजाओं को जल में बिशर्जित कर दें। इसके अलावा दोस्त विजय दस्मी के दिन जाडू के विशेश उपाय विशेश रूप से फल देने के लिए जाने जाते हैं। जाडू के दिन साम के समय रावार दहन के बाद किसी भी मंदर में एक नई फूल वाली जाडू ऐसी जगह आपको रखायें। जहांपर से आपको रखते हुए कोई भी देखना ले। जाडू का ये गुप्त दांग बहुती धन परदायक होता है। दसेरे के दिन गौधुली के समय ओम आप पर जाता है नमा इस मंतर का 21 बार जाब करने से हमेशा आपको हर जगह विजह ही विजह प्राप्त होती है। चाए ब्यापार में हो परिक्षा में हो या फिर नोक रिपिशा आदि व्यक्ति के जीवन में आरही संकटों पर विजह प्राप्त करना हो। जीवन में सभी संकटों का नास हो जाता है और आपको हात लगती है तो सरफ जीत ही जीत। इसके अलावा दोस्तों दसेरे के दिन फिटकरी के उपाई भी की जाते हैं। दसेरे के दिन एक फिटकरी ले इसका आकार कितना भी हो आपकी मुठी में पूरी तरह समाज आए बस इतना ही काफी है। करके सभी सदस्यों से इस पर हात लगवा ले और घर की चत पर इसे अपनी पीठ के पीछे फेक आए। जिस तरफ उसे फेकना है उसके उल्टे आप खड़े हो जाए और अपनी पीठ के पीछे आके बंद करके मन में अपने इस्ट देव का यानि जिस भी भगवान को आप मानते हैं उसका ध्यान करते हुए अगर आपका कोई इस्ट देव नहीं है तो भगवान स्री राम का या फिर हनमान जी का ध्यान करते हुए अपनी कामना बोल दे आपकी जो भी मनुकामना है उसको दोहरा दे और सिर के पीछे हाथ को ले जाते हुए फिटकरी को उचाल करके फेक दे और फिर बिना मुड़े अपने घर वापस आ जाए या फिर अगर आप छत पर ही सुपाय को कर रहे हैं तो आप अपने घर में नीचे आ जाए और अगले दिन इस फिटकरी को पापस से वहीं जाकर उठाए और इसे भेते हुए जल में प्रवाइद कर दे इस फिटकरी को प्रवाइद करते ही आपकी मनुकामना पूर्ण हो जाएगी दज़ेरे के दिन नाकेसर का पौदा अगर आप अपने घर के परिशर में लाकर लगाते हैं तो यह बहुती सुप माना जाता है नाकेसर का फूल भगवान शिव को जो कि देवों को देव है उन्हें बहुती प्री है इससे वह स्जीगर प्रसंद हो जाते हैं और इस बढ़ता है वैसे वैसे आपके घर में अचानक ही धन और कुबेर के खजाने की तरह धन आपके घर में बढ़ता ही रहता है। दसहरे के दिन एक लाल कागत की छोटी-छोटी चोक और पर्चियों पर राम का नाम लिखकर आटे की छोटी-छोटी गोलियां बनाकर इसे इसके बीच में दबा दे और मचलियों को खिला दे ये उपाय इतना कारगर है और प्रभावशाली है कि ये उपाय करने मातर से करने के तुरंद बाद ही आपके घर में कभी भी आपको किसी प्रकार की गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता दसेरे के दिन आप घर के मुखे दुआर को साप सुच करके उस पर फूलों की बंदरबान सजाएं रंगोली बनाएं और घर में सुबता का संचात और सकारतमक उरजा को अपने घर में बड़ोतरी दे दोस्तो यह थे कुछ उपाएं जिने आप दसेरे के दिन कर सकते हैं और अपने घर में से नकारतमक उरजाओं को और गरीबी को हमेशा के लिए अपने घर से बाहर कर सकते हैं तो आशा करते हैं कि आप इन उपाएं को करेंगे और अपने जीवन में हमेशा सुखी रहेंगे तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद कमेंट बोक्स में लिखते रहें जैब जरंग बली